नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। दोस्तों बाजार की बात करेंगे। क्लोजिंग थोड़ी सी फ्रेजाइल हुई है, इसको आप समझ लीजिएगा डेली कैंडल पे, लेकिन वीकली कैंडल पे अभी भी हमारे लिए कुछ खास तकलीफ है नहीं, उसको आप एक प्रॉफिट बुकिंग की तरीके से ही देख सकते हो। ग्लोबल मार्केट्स स्टेबल हो गई, पॉजिटिव हो गई, तो हम बढ़िया चलेंगे। हम और गिर सकते थे लेकिन नहीं गिरे। जो गैप फिलिंग की बात थी वो हो भी सकती थी, इवन यहाँ के बाद यहाँ पर भी, लेकिन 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 उसके लिए हमें ग्लोबल मार्केट से सच में नेगेटिव संकेत चाहिए होंगे, जो कि अभी तक तो ऐसी सिचुएशन हमें नहीं दिख रही है। देखते हैं आगे क्या होता है, आप थोड़े से अलर्ट मोड में रहिएगा, ठीक है। लेवल्स की बात कर लेते हैं, उन पे आपको ट्रेड कैसे लेना था मैं आपको समझा देता हूँ। मैंने आपको बताया था आपको कॉन्ट्रा ट्रेड लेना है। लेवल मैंने आपको बताया था इसके नीचे बाजार खुलती है, सपोर्ट के आसपास जाती है और वहाँ से ऊपर आती है रेजिस्टेंस। यही लेवल आपको बताया गया था एज अ सपोर्ट या रेजिस्टेंस, जो भी आप समझो। नीचे से आओगे रेजिस्टेंस है, ऊपर से आओगे सपोर्ट है, समझ रहे हैं। अब इसको देखिएगा बाजार ने कैसे अप्रोच किया। नीचे से आई एज आ रेजिस्टेंस मिला, फिर रेजिस्टेंस पे आपको क्या करना चाहिए वो आपको खुद पता है। मैंने बोला था कॉन्ट्रा ट्रेड आप ले सकते हो, टारगेट मिलता है या नहीं आप खुद बता दीजिए। मेरे साथ क्या हुआ मैं आपको कहानी यहाँ पर समझाता हूँ। एक टारगेट यहाँ पर मिल गया, दूसरा टारगेट मुझे यहाँ पर मिल गया, लेकिन यहाँ पर जो गड़बड़ी हुई समझाता हूँ। देखिए ये और ये जो विक्स बनती है ना, इनको आप अपने हिसाब से, अपनी सहूलियत के हिसाब से यूज़ कर सकते हो। जैसे कि बहुत ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर मैंने बाई साइड का ट्रेड लिया, ठीक है, बाई साइड का ट्रेड लिया और फिर मुझे मिल गया स्टॉप लॉस। बाई साइड का ट्रेड क्यों लिया वो आपको पता है, क्योंकि रेजिस्टेंस तोड़ करके ऊपर जा रही थी निफ्टी, लेकिन मुझे स्टॉप लॉस मिल गया। यहाँ पर, यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर मेरे साथ अच्छी बात ये हुई कि यहाँ पर जब मैंने बाई साइड का ट्रेड लिया था तो ये जो अपॉर्चुनिटी आई इसको मैंने एवरेज करने के लिए यूज किया। और ये चीज़ कभी-कभी आपके लिए कमाल करेगी और कभी-कभी यही आपको धोखा भी दे जाएगी। यहाँ पर मेरे साथ धोखा हो गया और चूंकि बाजार ने उस तरीके से लेवल को अपने यहाँ पर सम्मान नहीं दिया, क्योंकि देखिए आप देखिए इसको तोड़ नहीं पा रही थी बाजार, और जब तोड़ी मुझे कन्विक्शन यही था अब ये बाजार ऊपर चली जाएगी, लेकिन नहीं गई। अब जब बाजार आपको स्टॉप लॉस देने पे आ गई तो आप कुछ नहीं कर सकते हो, समझ रहे हैं ना। बाकी यहाँ पर अगर आप बाई साइड का ट्रेड लिए होते तो कुछ भी नहीं मिला आपको, अटकी ही रहेगी बाजार। क्लोजिंग के दौरान तो कुछ भी हुआ ही नहीं, मतलब ऊपर नीचे ऊपर नीचे थोड़ी सी वॉलेटाइल हो रही थी। इन लेवल्स के हिसाब से आपकी क्या संभावना बनी वो ज़रा सा बताइएगा। काफ़ी अच्छा सम्मान आज बैंक निफ्टी ने दिया है, उसको भी ज़रा आपको दिखाना चाहेंगे। और यही कहता हूँ आप अपने हिसाब से लेवल्स को यूज़ करना सीखिए, क्योंकि अगर आप सिर्फ लेवल्स को यूज़ करना सीख गए आपको बहुत मज़ा आने वाला है। निफ्टी ट्रेडर सेटअप है तो और मज़ा आएगा, नहीं है तो भी आप लेवल्स की मदद से प्रॉफिट कमा सकते हो। ये लेवल आपको बताया गया था, आप यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर देख लीजिए किस तरीके से आपको कॉन्ट्रैक्ट ट्रेड मिल रहा है। और ये छोटी बात नहीं है, क्योंकि अगर मैं आपको एग्जैक्टली लेवल्स बताऊं, पाँच सौ इक्यावन का लेवल आपको दिया गया था, जी हाँ पाँच सौ इक्यावन का ही था। और यहाँ से आप यहाँ तक अगर देखोगे तो 100 पॉइंट का मोमेंटम है, 100 पॉइंट ऐसे चुटकी बजाकर आपको मिल रहे थे। लेकिन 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 अगर आप सिर्फ एक ट्रेड में लेकर के पोजीशन बना करके रखे होते, क्या उसका टारगेट मिलता है? यहाँ पर आप देखिए स्टॉप लॉस तो नहीं मिलता, ये तो फिक्स बात है, टारगेट यहाँ पर मिल जाता, ठीक। अब जो लोग सोचे होंगे कि यहाँ पर हम बाई साइड का ट्रेड ले लेते हैं, रिट्रेसमेंट पे एवरेज कर लेते हैं, उनको भी अगर वो 100 पॉइंट का टारगेट लेते हैं बैंक निफ्टी में मिला होगा, ठीक।
गलती कहाँ हुई होगी? हो सकता है कि जो लोग लेट किए हों उनको स्टॉप लॉस मिल गया हो, लेकिन फिर यहाँ पर सपोर्ट टूटने पर क्या करना था वो आपको पता है। अकॉर्डिंगली आपको अरेंज करना होता है। हमेशा आप सही नहीं हो सकते। जैसे निफ्टी वाला ट्रेड मैंने आपको दिखाया, बैंक निफ्टी में मैं पर्सनली काफ़ी कम ट्रेड कर पाता हूँ। जैसे कि ये वाला ट्रेड मैं बिल्कुल मिस कर गया, अगर लिया होता देखिए कितना बढ़िया टारगेट मिलता। एक ही ट्रेड मैं बैंक निफ्टी में ले पाया। अपने अपने हिसाब से आपको अरेंजमेंट करनी है, ठीक है। और जहाँ पर भी आपको सूटेबिलिटी ज़्यादा दिखाई दे, जैसे कुछ लोग सच में ऐसे हैं उनको बैंक निफ्टी बहुत सूट करता है और वो बैंक निफ्टी में ही ट्रेड करना प्रेफर करते हैं। मुझे निफ्टी सूट करती है या मैं वहाँ पर प्रेफरेंस अपनी रखता हूँ, मुझे लगता है कि मैं थोड़ी सी कम वोलाटिलिटी झेल पाता हूँ। बाकी बैंक निफ्टी से याद आ रहा है कि आज HDFC और HDFC BANK जो खरीद के बैठे थे उनको काफ़ी तकलीफ झेलनी पड़ी है। और जो इन्वेस्टर्स, मैं उनको सो कॉल्ड इन्वेस्टर्स कहूँगा, बड़े-बड़े एनालिस्टों के कहने पे ऊपर के लेवल पे खरीदे हैं, अब उनके दिल पे पूछिए क्या बीत रही है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि HDFC और HDFC BANK वो लेवल नहीं दिखाएंगे, लेकिन जब ऐसे तीन चार पाँच छः सात आठ नौ परसेंट के ऊपर के लेवल से गिरावट हो जाती है ना, और एक क्वालिटी स्टॉक में हो जाती है, तब समझ में आता है कि असली चीज़ है क्या। समझ रहे हैं? चलिए तीन मिनट और दस मिनट की कैंडल्स पे क्या-क्या ट्रेड मिले मैं आपको समझा देता हूँ। दोनों ही जगह पे पुट बाइंग की सलाह मिली थी, मतलब बाजार और गिरेगी हमारे सेटअप ने कहा, और उसके बाद आपको यहाँ पर आसानी से टारगेट भी मिले। देखिए एक चीज़ ध्यान रखना, जो छोटे टारगेट की मतलब तरफदारी करते हैं, जैसे कि दस पॉइंट पंद्रह पॉइंट, इन लोगों को थोड़ी सी ज़्यादा ब्रोकरेज देनी पड़ती है कंपेरेटिवली जो बीस और पच्चीस पॉइंट के टारगेट के लिए जाते हैं, क्योंकि ब्रोकरेज उतनी ही देनी है, आप चाहे दस पंद्रह पॉइंट से काम चलाओ चाहे बीस पच्चीस। अब इसीलिए मैं बीस पच्चीस पे रहता हूँ क्योंकि मैं एवरेज करता हूँ, ठीक है। मैं बीस पच्चीस पॉइंट के लिए इसीलिए जाता हूँ क्योंकि बाजार दस बारह पॉइंट ऐसे चुटकी बजा करके ऊपर नीचे हो जाती है, वहाँ पर मैं एवरेज करने की संभावना ढूंढता हूँ। कभी कभी ये चीज़ मेरे अगेंस्ट भी जाती है और बहुत केसेस में जाती है, मैं वो भी आपको एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। तीन मिनट और दस मिनट की कैंडल पे जिनके पास भी निफ्टेडर सेटअप है उन्होंने ट्रेड किया, तो दस मिनट पे तो कोई संदेह नहीं, आपको टारगेट मिला ही होगा। तीन मिनट पे अगर आपके साथ गड़बड़ी हुई है वो थोड़ा सा मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर मैं देखना चाहता हूँ आपकी एवरेज करने की जो रणनीति है वो कितनी अच्छी है या कितनी बुरी है, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो काफ़ी दिन अच्छी ट्रेडिंग कर लेते हैं और फिर एवरेज करने के चक्कर में मतलब कभी एवरेज नहीं करेंगे, कभी कर लेंगे, और वो दोनों चीज़ें जब आपके अगेंस्ट चली जाएंगी, जब आपने एवरेज किया तो स्टॉप लॉस मिल गया, जब आपने एवरेज नहीं किया टारगेट मिल गया, तो ये दिमाग पे बहुत बुरा असर डालती है। तो यही मैं आपको थोड़ा सा अलग तरीके से समझाऊंगा, शेयर कीजिएगा अपना ट्रेड तो फिर आपको वीडियो भेज दूंगा। खुलने के बाद दस मिनट की भी कैंडल पे पुट बाइंग की ही सलाह दी थी सेटअप ने, उसके बाद क्या हुआ वो आप देख सकते हो, आसानी से यहाँ पर भी टारगेट मिला है। वेक्टर फूड आज फिर से चमका है और बढ़िया चला है, ऑलमोस्ट पाँच परसेंट ऊपर क्लोज हुआ है। काफ़ी तकलीफ झेली थी इस स्टॉक ने, लेकिन कई दिनों के दुख को इसने बहुत जल्दी दूर कर दिया। और जब ये मतलब दुख वाली बात याद आती है तो IOLCP इसने भी बहुत झेलाया था और आज भी ये स्टॉक ऑलमोस्ट बारह परसेंट ऊपर है। आप देख लीजिए यहाँ पर ये बीस परसेंट ऊपर है, यहाँ पर ये दस परसेंट ऊपर है, यहाँ पर भी दस बारह परसेंट ऊपर है, मतलब बीस दस तीस दस चालीस परसेंट तो चार दिन में भागा ये स्टॉक है ना, कमाल का स्टॉक। तो यार देखो इतने दिन का दुख इतने चुटकी बजा करके दूर किया। अब जो लोगों ने मुझ पे भरोसा किया या स्टॉक पे भरोसा किया उनको देखिए क्या रिवॉर्ड मिला है।
बाकी जिन लोगों ने नीचे एवरेज नहीं किया तो अब यहाँ पर सर पटकने की ज़रूरत नहीं है, पता चले HDFC bank और एच की तरह आप यहाँ पर फंसने आ गए हो। DCB bank, इस स्टॉक को मैं फिर से आपके सामने इसलिए लाया हूँ क्योंकि हमने इसको आपको बताया था, लेकिन इसके कॉन्ट्रेरी एक <laughs> भाई साहब बोले सर आपका DCB bank चार दिन में जितना भागा उतना तो YES BANK एक दिन में भाग गया। तो यार ठीक है, अपना अपना स्वैग है, अपना अपना चुनाव है, आपको YES BANK पसंद है तो YES BANK में खरीदारी करके बैठे रहो, लेकिन याद रखना जो ज़्यादा तेज़ी से ऊपर जाता है ना वो <laughs> आगे नहीं बोलूँगा, ठीक है। IDBI bank, इसके साथ क्या हुआ, कुछ दिन पहले वाली वीडियो आई होप आपने मिस नहीं की थी। निफ्टी डाउन था, निफ्टी बैंक डाउन था, क्योंकि ये दोनों के पास एचडीएफसी और HDFC bank थे, ठीक है। और कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज भी इसीलिए डाउन था। बाकी अन्य जगहों पे कुछ खास तकलीफ नहीं थी, खासकर आज पेटीएम बढ़िया चल गया, पाँच परसेंट ऊपर क्लोज हुआ है। SAIL, Vedanta, bank of Baroda, IOC, ये स्टॉक्स बढ़िया चले। गिरने में देख लीजिए कौन है, FMCG, Marico, Godrej consumer products, Jubilant food, Torrent pharma, Indus tower, ठीक है, कोई बुरी क्लोजिंग नहीं हो गई। खासकर जब आप छोटे इंडेक्सेस को देखोगे तो वहाँ पर तो आपको कोई तकलीफ दिखाई नहीं देगी। टाटा पावर आप देख लीजिए, याद है कुछ कुछ याद आया। हिंदुस्तान पेट्रोलियम आज साढ़े तीन परसेंट ऊपर है, कॉनकॉर बढ़िया चला, TVS motor, AU small finance bank गिरने में आईआरसीटीसी चार परसेंट गिर गया, ZEEL, Balkrishna industries, Aarti industries, Mphasis, ठीक है, कुछ खास तकलीफ मुझे तो नहीं दिख रही है अभी बाजार में। टेक्निकली वही वन डे की कैंडल पे थोड़ी सी तकलीफ है, देखते हैं वो ग्लोबल मार्केट उसको सॉल्व कर सकती हैं, देखते हैं क्या होता है। कोई सवाल हो या कोई सुझाव हो तो ड्रॉप योर क्वेरी के सेगमेंट में आइएगा, नाम, ईमेल आईडी और मैसेज छोड़िएगा। निफ्टी इंडिया डॉट इन यहाँ पर आप विजिट करोगे तो आपको ये ड्रॉप योर क्वेरी का सेगमेंट मिल जाएगा। अभी के लिए इतना ही, जल्दी मिलेंगे ढेर सारी अच्छी वाली वीडियोज़ में। रात वाली वीडियो का इंतजार ज़रूर किया कीजिए क्योंकि उसमें आपको बताए जाते हैं कल की बाज़ार के लेवल्स जो कितने काम आते हैं, वो आपने यहाँ से या निफ्टी बैंक के चार्ट को देख करके समझ लिया होगा। और ये सिर्फ एक दिन नहीं, आपको कई दिन की परफॉर्मेंस ट्रैक करनी होगी। अगर टाइम है तो कम से कम पाँच दिन दस दिन की वीडियो ज़रूर देखिए, वहीं से आप डिकोड कर पाओगे कि ये लेवल्स आपकी कितनी मदद कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।